हाई गाईज आज मैं आपको मेरी राजस्तान ट्रिप का एक्सपिरियन्स शेयर करूँगी राजस्तान में हम फाइफ मेजर सिटीज घूमने वाले थे जैपुर, जैसलमे, जोधपुर, अजमेर और उदैपुर बुकिंग करते टाइम हमने आगरा भी हमारी लिस्ट में एड किया क्योंकि आगरा जैपुर से सिफ 240 किलो मिटर्स की दूरी पर है तो आगरा मिला कर हम टोटल 6 डेस्टिनेशन कवर करने वाले थे हमारी जर्नी टोटल 10 डेस की थी और बजट 50,000 था हमारे पहले दिन का शेडिल कुछ इस तरह था हम मुंबई से देली जाने वाली फ्लाइट 3 बज़े सुबह में बोड करने वाले थे जो हमको 5 बज़े देली एरपोर्ट पहुचाने वाली थी फिर हमें देली एरपोर्ट से देली निजामुद्दिन डेलवे स्टेशन जाना था देली एरपोर्ट से देली निजामुद्दिन स्टेशन पहुचने के लिए 40 मिनट लगते हैं देली रेलवे स्टेशन से सुबह 7 बज़े ताज एक्सप्रेस निकलती है जो हमें सुबह 10 बज़े के करीब आगरा केंटर्मेंट बोर्ट सेशन पहुचाएगी फिर हमें जैपूर जाना था इसलिए हमने आगरा स्टेशन से जैपूर जाने के लिए 5.40 पीम की शताबदी एक्सप्रेस बुक की शताबदी एक्सप्रेस हमें 9.30 बज़े रात को जैपूर पहुचाएगी सो हमारे पास आगरा में स्पेंट करने के लिए टोटल 8 आर्ट थे हमने होटल बुक आगरा फोर्ट स्टेशन के पास में किया था आगरा केंटानमेंट बोर्ट स्टेशन से आगरा फोर्ट स्टेशन 4.5 किलोमेटर की दूरी पर है हम वहाँ ओटो से 10 मिनिट में पहुच गए फ्रेश होकर और लगेज रखकर हमने हमारी आगरा की साइड सिंग शूरू की आगरा फोर्ट स्टेशन होटेल से ताज मेहल 4 किलोमेटर दूरी पर है आटो ने हमें 100 रुपे में ताज मेहल छोड़ दिया ताज मेहल के इंट्री फिल्स पर हेड 50 रुपीज थी इसने ताज मेहल के प्रिमाइसेस में 100 रुपीज में एक लोकल गैड हायर किया जिसने हमें ताज मेहल के आर्किटेक और इतियास के बारे में अच्छे से बताया ताज मेहल को देखने के लिए हर साल 70 से 80 लाख लोग आते हैं ताज मेहल को देखके यकीन हो गया कि हम उसे विश्वा का अजवा क्यों कहते हैं ताज मेहल को बनाने के लिए पूरे 20 साल लगे थे और उसको 20,000 कारीगरों ने मिलकर बनाया था ताज मेहल की हमारी कुछ यादे आपके लिए अज़ ताज में जड़ inadम हैं झाल में पूरे 20,000 को अज़ ताज में पूरे 21,000 को अज़ देखके लिए झाल झाल हम सब को ताचमेल की खुबसूरती जीवन में एक बार तो यहां आकर अनुभाव करनी चाहिए मैल से अगराफोर्ट की दूरी 3 किलोमेटर्स की है आटो आपको अगराफोर्ट की गेट तक 50 रुपीज में छोड़ देगा अगराफोर्ट बहुत ही विशाल और खुबसूरत है अगराफोर्ट इंडिया के बन आप दा बैस प्रिजव फोर्ट में से एक है अगराफोर्ट को लाल किला भी कहा जाता है अगराफोर्ट बनानी की शुरुवात अकबर के शासन में की गई थी कुछ important और helpful tips आपके लिए फ्लाइट एंड होटल बुकिंग्स के लिए हमने make my trip and go I bebo का app यूज किया सारी बुकिंग्स एक महिना पूर्व करें इससे आपको last moment पर problems नहीं होगी अगर आपके पास सामान बहुत है तो आप सामान रखने के लिए कोई भी होटल में room book कर ले अगर आपको ताज महल और अगरा फोट एकी दिन में explore करना है तो आपके पास कम से कम 6 घंटे होने चाहिए नेक्स वीडियो में मैं आपको अपनी जैपूर की ट्रिप का experience शेर करूँगी आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करें और आपके दोस्तों के साथ भी शेर करें कर दोस्तों कर दोस्तों करушब करूब कर दोस्तों कर दोस्तों चाहिए